जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे B S Sharma Bhardwaj channel में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों 6 सितंबर सोमवती अमावस्या है। इस दिन पितृ दोष दूर करने के लिए, कोक बंधन खोलने के लिए, घर में सभी प्रकार के टोने टोटके से रक्षा के लिए एवं सभी प्रकार की परेशानियां दूर करने के लिए, पुत्र संतान प्राप्ति के लिए आप एक उपाय करते हैं। केवल इस वस्तु को चढ़ा करके दीपक जला देते हैं तो निश्चित रूप से आपकी सभी परेशानी दूर होगी और सभी प्रकार की मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, अमावस्या के दिन सायकाल के समय पर आपको ये उपाय करना है। आपको करना यह है कि आपको कच्चे उड़द के, जो उड़द के काले माँ के पापड़ आते हैं, दो पापड़ लेकर के आने हैं। आप बाजार से लेकर के आ जाएं। उन पापड़ों के ऊपर आपको थोड़ी सी दही डालनी है। ये उपाय सायकाल के समय किसी भी समय कर सकते हैं। थोड़ी सी दही जो है उसमें तीन बार, जैसे आप चम्मच से भी तीन बार रख सकते हैं या उंगलियों से छींटे भी तीन बार मार सकते हैं, और थोड़ा सा सिंदूर चढ़ाएं, तीन चुटकी सिंदूर उसके ऊपर रख करके उसके बाद आपको पीपल के पेड़ के नीचे जाना है और पीपल के पेड़ के नीचे जाकर के वहां पर ये वस्तु रख करके, उड़द के पापड़ रख करके जो है आपको अपनी मनोकामना बोलनी है, जिस भी मनोकामना के लिए आप कर रहे हैं। और आपको एक दीपक जलाना है, उस दीपक में आपको थोड़ी सी काले तिल डालने हैं और दो लौंग डाल देनी है और डाल करके पीपल के नीचे दबा जला करके अपनी प्रार्थना बोलें और सात बार परिक्रमा कर लें। केवल इस उपाय को करने से सभी प्रकार के दोषों से मुक्ति मिलेगी। आपके ऊपर किसी ने टोना टोटका कुछ भी किया हो वो भी दूर होगा और पितृ दोष भी दूर होगा। इस दिन पीपल का पूजन जरूर करना चाहिए, परंतु पीपल को प्रातः काल के समय ही जल चढ़ाया जाता है, सायकाल को जल नहीं चढ़ाया जाता। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब जरूर करें। आगे की वीडियो में और जानकारी के साथ मिलते हैं। आप सभी को जय श्री कृष्णा।